अपने YouTube channel exam GK पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी का welcome करता हूं। जुड़ते जाइए सभी, क्लास स्टार्ट हो गई है। जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने अपने ग्रुप्स में। हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं अपने दूसरे स्टूडेंट्स के लिए जो भी अभी तक नहीं आए हैं। आप में से जो भी स्टूडेंट नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Welcome well हाँ, जो भी नए स्टूडेंट आए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Welcome to all of you, welcome welcome welcome, नमस्कार नमस्कार नमस्कार। जुड़ते जाइए सभी, जुड़ते जाइए। स्वागत है आप सभी का, welcome to all of you. जुड़ते जाइए, जुड़ते जाइए, welcome welcome welcome, नमस्कार नमस्कार नमस्कार। Good evening to all. सभी को मेरी आवाज़ साफ आ रही है, ऑडियो क्लियर है एकदम? ओके, चलिए। तो सबसे पहले तो मैं आपको टाइम टेबल का बतला दूं, स्टार्टिंग में वीडियो के इसलिए बता देता हूं कि जो भी वीडियो देखे तो उसको टाइम टेबल पता चल जाए। टाइम टेबल कुछ इस प्रकार है। पहली क्लास जो है रोज़ सुबह साढ़े सात बजे से होती है, दूसरी क्लास जो है एक बजे से होती है और तीसरी क्लास नौ बजे से होती है। तो आप दिन में तीन लाइव क्लास में आ सकते हैं पढ़ने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, वीडियो शेयर कर दीजिए अपने अपने ग्रुप में। चलिए तो शुरू करते हैं क्लास। सैफी जी, संध्या, बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर लेकर आए हैं हम आपके सामने। क्वेश्चन नंबर वन आपसे क्या पूछा गया है? आपसे पूछा गया है किस इनपुट डिवाइस से की दबाकर कंप्यूटर में डेटा इनपुट किया जाता है। किस इनपुट डिवाइस से कुंजी यानी कि की दबाकर कंप्यूटर में डेटा इनपुट किया जाता है? राइट आंसर क्या है? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? कौन सी डिवाइस में डेटा इनपुट किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते जाइए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करते जाइए। आ तो रहा है कमेंट शहनाज? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। ये इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो ये इनपुट डिवाइस है कीबोर्ड। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ये इनपुट डिवाइस है कीबोर्ड। कीबोर्ड में आप डेटा को प्रेस करके इनपुट करते हैं। हाँ, डेटा को इनपुट करा जाता है कीबोर्ड में, कुंजी के द्वारा, कीज के द्वारा डेटा इनपुट किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। हाँ बिल्कुल शहनाज जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। हम माउस को दो बार क्लिक करते हैं तो सूचना कहां पर जाती है? हम माउस को दो बार क्लिक करते हैं तो वो सूचना कहां पर जाती है? क्या उत्तर हो जाएगा? जब हम माउस को दो बार क्लिक करते हैं तो वह सूचना जो है वह कहां पर जाती है? राइट आंसर क्या है? जब हम माउस को दो बार क्लिक करते हैं तो वह सूचना कहां पर जाती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो जब हम माउस को दो बार क्लिक करते हैं तो वो सूचना जो है यह जाती है सीपीयू में। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, central processing unit. Right answer है। माउस के लिए जब हम दो बार प्रेस करते हैं तो वह सूचना सीपीयू में जाती है, सही उत्तर हो जाएगा। ये जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से ऐसे इनपुट डिवाइस का नाम बताइए जो उपयोगकर्ता की उंगलियों पर काम करता है, जो उपयोगकर्ता की उंगलियों के दबाव को महसूस करते हुए काम करता है। वह इनपुट डिवाइस कौन सा है जो उपयोगकर्ता की उंगलियों के दबाव को महसूस करके काम करता है? राइट आंसर क्या है? वह इनपुट डिवाइस कौन सी है संध्या? राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो उपयोगकर्ता के उंगलियों के दबाव को महसूस करके काम करता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते जाइए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, इस इनपुट डिवाइस का नाम है touch pad. Option number B, ये उंगलियों के दबाव को महसूस करके रिजल्ट देता है। राइट आंसर हो जाएगा, इस इनपुट डिवाइस का नाम है टच पैड। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन इनपुट डिवाइस के लिए गलत है? इनमें से कौन सा कथन इनपुट डिवाइस के लिए गलत है? क्या उत्तर हो?
तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? निम्नलिखित में से कौन सा कथन इनपुट डिवाइस के लिए गलत कथन है? इनपुट डिवाइस के लिए गलत इनमें से क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? इनमें से कौन सा कथन इनपुट डिवाइस के लिए गलत है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा option number D, input device को परिधीय डिवाइस भी कहा जाता है। यह कथन इनपुट डिवाइस के लिए गलत कथन है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसके भी गलत हुए हैं सही कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से कौन सा पॉइंटिंग डिवाइस, निम्नलिखित में से कौन सा पॉइंटिंग डिवाइस है जो कंप्यूटर की स्क्रीन पर वस्तु को किसी दिशा में ले जाने के लिए प्रयोग किया जाता है? इनमें से कौन सा पॉइंटिंग डिवाइस कंप्यूटर की स्क्रीन पर किसी वस्तु को किसी भी दिशा में ले जाने के लिए प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? सही उत्तर क्या हो जाएगा? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कौन सा पॉइंटिंग डिवाइस कंप्यूटर की स्क्रीन पर किसी वस्तु को किसी भी दिशा में ले जाने के लिए प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो ये पॉइंटिंग डिवाइस जो है ये जॉयस्टिक है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ये है जॉयस्टिक। सही करो आंसर, गलत हो रहे हैं आंसर, जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करो और वीडियो को शेयर भी करते चलो। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते चलो और वीडियो को शेयर भी करते चलो। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, ट्रैक बॉल कौन सा डिवाइस कहलाती है? ट्रैक बॉल कौन सा डिवाइस कहलाती है? ट्रैक बॉल कौन सा डिवाइस कहलाती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? ट्रैक बॉल कौन सा डिवाइस कहलाती है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? ट्रैक बॉल कौन सा डिवाइस कहलाती है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। ट्रैक बॉल कौन सा डिवाइस होता है? तो ट्रैक बॉल जो है एक प्रकार से इनपुट डिवाइस है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। सही करो आंसर।
कंप्यूटर के क्वेश्चन का आंसर सही तरीके से कंटिन्यू दे ही नहीं पा रहे हो। एक क्वेश्चन सही, एक क्वेश्चन गलत, एक क्वेश्चन सही, एक क्वेश्चन गलत। सही करो आंसर जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? कौन एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? वीडियो शेयर भी करते चलो। इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कौन एक इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा स्कैनर। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। स्कैनर एक प्रकार से इनपुट डिवाइस है। राइट आंसर हो जाएगा स्कैनर प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में कंप्यूटर गेम, कंप्यूटर में कंप्यूटर गेम और सहायक तकनीकी के लिए जॉयस्टिक का प्रयोग आप इनमें से कहां पर करेंगे? जॉयस्टिक का प्रयोग आप इनमें से किस जगह पर करेंगे? क्या उत्तर हो जाएगा? जॉयस्टिक का प्रयोग आप इनमें से किस जगह पर करेंगे? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? जॉयस्टिक का प्रयोग आप इनमें से किस जगह पर करेंगे? चार ऑप्शन है, इनमें से कौन सा आंसर आपका सही होगा बतलाइए। जॉयस्टिक का प्रयोग आप कहां पर करेंगे? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? जॉयस्टिक का प्रयोग आप कहां पर करेंगे? चलिए देख लेते हैं। तो जॉयस्टिक का प्रयोग हम कर्सर कंट्रोल वाली जगह पर करेंगे। Option number B right answer हो जाएगा। कर्सर कंट्रोल वाली जगह पर जॉयस्टिक का प्रयोग हम करेंगे। जिन जिनके भी गलत हुए हैं सही कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, निम्न में से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? राइट आंसर, तो प्लॉटर जो है ये आउटपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस नहीं है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। सही करो आंसर, बहुत गलत हो रहे हैं आंसर आज, क्या बात है, इतने की तो मैंने भी उम्मीद नहीं करी थी कि इतने गलत होंगे।
राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, चलिए बतलाइए। शेयर करते चलिए, जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, चलिए बतलाइए। क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इनमें से इनपुट डिवाइस नहीं है प्लॉटर। अगला है कौन एक इनपुट उपकरण है, बताइए इनमें से कौन एक इनपुट उपकरण है, इनमें से कौन एक इनपुट उपकरण है। राइट आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से कौन एक इनपुट उपकरण है। सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए, कौन एक इनपुट उपकरण है, सही उत्तर क्या हो जाएगा। हाँ, दिमाग घूम रहा है ना। आज के क्वेश्चन 60 एमसीक्यू हैं कंप्यूटर के, 60 एमसीक्यू हैं कंप्यूटर के, और ये एग्जाम में पूछे हुए प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस हैं कंप्यूटर के। जो जीके सेक्शन में 2 या 3 क्वेश्चन आते हैं वो पूरे क्वेश्चन सेट करके 60 प्रश्न निकाले हैं, और ये 60 प्रश्न पूरे कंप्यूटर के ही हैं। अभी तो आगे लास्ट के 20 प्रश्न फुल फॉर्म है, कंप्यूटर के जो फुल फॉर्म होते हैं ना वो हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो जाएगा, कौन एक इनपुट उपकरण है, तो ऑप्शन नंबर राइट आंसर है optical character reader, option number B, यह एक इनपुट उपकरण है, सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर क्या है, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर एक इनपुट उपकरण का उदाहरण है, सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसके भी गलत हुए हैं, हम्म, राइट आंसर क्या हो जाएगा, चलिए देख लेते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा हार्डवेयर कंप्यूटर इनपुट का डिवाइस है, इनमें से कौन सा हार्डवेयर कंप्यूटर में एक प्रकार से इनपुट डिवाइस है, क्या उत्तर हो जाएगा। हम्म, सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए, राइट आंसर। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए, चलिए देख लेते हैं। कौन सा हार्डवेयर कंप्यूटर में एक इनपुट का डिवाइस, इनपुट का ऑप्शन है, सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए। तो यहां पर कौन एक, इनमें से कौन सा हार्डवेयर कंप्यूटर में इनपुट डिवाइस है, तो स्कैनर, स्कैनर एक प्रकार से हार्डवेयर है और यह कंप्यूटर में इनपुट डिवाइस की तरह प्रयोग में आता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक इनपुट डिवाइस है, बतलाइए। इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस है, क्या उत्तर हो जाएगा। हम्म, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? चलिए देख लेते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा माउस। माउस एक इनपुट डिवाइस है, ऑप्शन नंबर माउस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसके भी गलत हुए हैं सही कर लीजिए। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टाइपराइटर जैसा उपकरण, एक टाइपराइटर जैसा उपकरण जिसका उपयोग कंप्यूटर को डेटा या कमांड भेजने के लिए करते हैं, वो इनमें से क्या कहलाता है? एक टाइपराइटर जैसा उपकरण जिसका उपयोग कंप्यूटर को डेटा या कमांड भेजने के लिए करते हैं, वह क्या कहलाएगा? सही उत्तर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर करें। बतलाइए टाइपराइटर जैसा उपकरण इनमें से कौन सा है जो कंप्यूटर को डेटा भेजने के लिए उपयोग करते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा? चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो टाइपराइटर जैसा उपकरण ये है हमारा कीबोर्ड। कीबोर्ड एक टाइपराइटर जैसा उपकरण है जिसका प्रयोग कमांड भेजने के लिए किया जाता है। एकदम इजी क्वेश्चन है, फिर भी गलत कर दिया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना। राइट आंसर क्या है? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? इनमें से कौन एक इनपुट डिवाइस नहीं है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हाँ जी, राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कौन इनमें से इनपुट डिवाइस नहीं है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो इनपुट डिवाइस प्रोजेक्टर नहीं है, प्रोजेक्टर एक आउटपुट डिवाइस है। प्रोजेक्टर क्या है? प्रोजेक्टर एक आउटपुट डिवाइस है, इनपुट डिवाइस नहीं है। ये राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। प्रोजेक्टर क्या है? तो प्रोजेक्टर एक आउटपुट डिवाइस है। जिसका भी गलत हुआ है सही कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग कागजी दस्तावेजों को विशेष रूप से चेक की वैधता या मौलिकता को सत्यापित करने के लिए किया जाता है? बतलाइए वह कौन सा इनपुट डिवाइस है जिसका उपयोग चेक की वैधता को पता करने के लिए करते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा उपकरण है जिसका प्रयोग चेक की वैधता या सत्यता का पता करने के लिए करते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? चैंपियंस वीडियो शेयर करते चलो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करते चलो और प्लीज लाइक भी करते चलो, वीडियो को लाइक भी करते चलो। आपके सपोर्ट से ही सब है, सपोर्ट दिखाना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा। क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। क्वेश्चन एकदम इजी है, इसका आंसर क्या है, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस, इस उपकरण का नाम क्या है? तो ये उपकरण है option number magnetic ink character recognition. Magnetic ink character recognition प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। हेलो, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित में से किस, निम्नलिखित में से किस यंत्र में इलेक्ट्रॉनिक लिखने का क्षेत्र होता है? बताइए इनमें से कौन से यंत्र में इलेक्ट्रॉनिक लिखने का क्षेत्र होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? मतलब आप जो लिखोगे वो सामने दिखने लगेगा, आप जो लिखोगे वो सामने आपको दिखेगा। इलेक्ट्रॉनिक लिखने का क्षेत्र, इसका मतलब क्या है कि आप उसमें लिखोगे और वो सामने आपको दिखेगा। बतलाइए क्या होगा, कौन सा इनमें से वह डिवाइस है जो इलेक्ट्रॉनिक रूप से प्रयोग किया जाता है और उसमें लिखने का एक एरिया होता है और जो आप लिखते हो वो आपको सामने मिलता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? Very well done champions, very well done. जिस जिसने हिंट समझी है उसका आंसर सही हो गया है, जिस जिसका भी गलत है सही करते जाइए। तो ये है graphics tablet, option number D graphics tablet प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। सभी को मेरी आवाज साफ आ रही है? ऑडियो वीडियो क्लियर है? कोई दिक्कत परेशानी समस्या तकलीफ प्रॉब्लम कठिनाई चिंता दुख व्यथा टेंशन हो तो जरूर बतलाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न भी एकदम इजी है, आपसे पूछा गया है यहां पर निम्नलिखित में से कौन सा काम माइक्रोफोन द्वारा किया जाता है? इनमें से कौन सा काम माइक्रोफोन के द्वारा किया जाता है? राइट आंसर क्या है? कौन सा काम माइक्रो कौन सा काम माइक्रोफोन के द्वारा किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? माइक्रोफोन के द्वारा कौन सा इनमें से काम जो है वह किया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो माइक्रोफोन काम करता है मानव भाषण को विद्युत संकेतों में शामिल कर देता है। मानव भाषण को विद्युत संकेतों में शामिल कर देता है, यह माइक्रोफोन का मुख्य काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन है, किस उपकरण का उपयोग पेंसिल द्वारा, किस उपकरण का प्रयोग पेंसिल द्वारा या पेन के द्वारा पूर्व निर्दिष्ट प्रकार के चिन्हों को पहचानने के लिए किया जाता है? इनमें से कौन से उपकरण का प्रयोग पूर्व निर्दिष्ट, राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए बतलाइए। कौन से उपकरण का प्रयोग पेंसिल पेन द्वारा पूर्व निर्दिष्ट प्रकार के चिन्हों को पता करने के लिए करते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन ऑन करें, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करते चलें। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा यह है OMR, optical mark reader. Right answer option number A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। OMR प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन। ये OMR जो है, ये जो टिक करते हैं आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, उनका सही टिक पता करने के लिए प्रयोग करते हैं। Option number OMR right answer. Next question है, कौन सा डिवाइस, इनमें से कौन सा डिवाइस आमतौर पर उपकरण का एक भाग होता है जो प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजता है? इनमें से कौन सा डिवाइस आमतौर पर एक उपकरण का भाग होता है जो प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजता है कौन सा है इनमें से बतलाइए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? चैंपियंस प्लीज वीडियो को शेयर करो और भी दोस्तों को, जिससे और भी स्टूडेंट क्लास में आ सकें। आप सभी थोड़ा सा सहयोग करो, सपोर्ट करो, शेयर करो ग्रुप में अपने। अगर आपका कोई ग्रुप है और अगर आप नहीं जुड़े हो किसी ग्रुप में तो कम से कम स्टेटस वगैरह में या कहीं से भी शेयर करके आप वॉचिंग बढ़ा सकते हो, है ना। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये है इनपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस वो उपकरण होता है जो प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजने का काम करता है। इनपुट डिवाइस प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कौन सा एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले स्क्रीन है जो इनपुट डिवाइस की तरह भी प्रयोग होता है? कौन सा एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले स्क्रीन है जो इनपुट डिवाइस की तरह भी प्रयोग होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए, सोचिए समझिए, आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए, कौन सा एक इनपुट डिवाइस इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले है जो इनपुट डिवाइस की तरह भी प्रयोग होता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये क्या है, तो इसको हम कहेंगे option number touch screen. Right answer है टच स्क्रीन एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले है जो इनपुट डिवाइस की तरह प्रयोग किया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, किस इनपुट डिवाइस से मोशन डेटा को, कौन से इनपुट डिवाइस से मोशन डेटा को कंप्यूटर या दूसरे इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों में दर्ज किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए, शेयर करते जाइए। तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। इनपुट डिवाइस से मोशन डेटा को कंप्यूटर या दूसरे इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों में दर्ज किया जाता है, वह कौन सा डिवाइस है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए। शेयर करते जाइए वीडियो को, जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, ये इनपुट डिवाइस जो है ये है track ball. Track ball motion data को कंप्यूटर या दूसरे इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों में दर्ज करती है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है डेटा इनपुट करने के लिए, डेटा इनपुट करने के लिए सबसे अधिक किस हार्डवेयर का उपयोग होता है? डेटा इनपुट करने के लिए सबसे अधिक कौन से हार्डवेयर का उपयोग होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? डेटा को इनपुट करने के लिए सबसे ज्यादा कौन से हार्डवेयर का उपयोग होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते जाइए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या है प्रश्न का?
चलिए देख लेते हैं। तो आप सबसे ज्यादा प्रयोग करते हो कीबोर्ड का, डेटा को इनपुट करने के लिए कीबोर्ड का आप सबसे ज्यादा उपयोग करते हो, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा डिवाइस आमतौर पर उपकरण का एक भाग होता है जो प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजने का काम करता है? जो प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजने का काम करता है वह कौन सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजने का काम कौन करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजने का काम कौन करता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? हम्म, सूचना भेजने का काम कौन करता है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इनपुट डिवाइस प्राथमिक डिवाइस को सूचना भेजने का काम करती है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा एक पेन के आकार का उपकरण होता है जिसे टच स्क्रीन पर उपयोग करने के लिए डिजाइन किया गया है? चलिए बतलाइए, राइट आंसर क्या हो जाएगा? पेन के आकार का उपकरण है जो टच स्क्रीन पर उपयोग करने के लिए डिजाइन किया गया है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? सही उत्तर क्या है? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करते जाएं। हम्म, राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए देख लेते हैं यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। तो ऑप्शन नंबर ये है stylus pen, option number B प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ये है स्टाइलस पेन, क्या बोलते हैं इसको? स्टाइलस पेन, ये है जो मेरे हाथ में। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से किस तकनीक का, निम्नलिखित में से किस तकनीक का उपयोग करके चेक की प्रोसेसिंग की जाती है? कौन सी तकनीक का प्रयोग करके चेक की प्रोसेसिंग की जाती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाँ, सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए?
वीडियो शेयर करते चलो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लो। ये टॉपिक ऐसा है कि हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, कंप्यूटर से रिलेटेड जीके एग्जाम में पूछा जाता है और रिवीजन ना होने की वजह से ये क्वेश्चन गलत होते हैं। तो आप अपने ग्रुप में अपने दोस्तों को ज़रूर बतलाएं, वो क्लास ज़रूर देखें, आपके काम के प्रश्न हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, चेक के लिए जिस तकनीक का प्रयोग करते हैं वो होती है M I C R, magnetic ink character recognition. Option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले स्क्रीन है जो एक इनपुट डिवाइस भी है? कौन सा एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले स्क्रीन है जो इनपुट डिवाइस भी है? क्या उत्तर हो जाएगा? हाँ, राइट आंसर क्या हो जाएगा? शेयर करते जाइए, नहीं नहीं तोड़ेंगे स्क्रीन। क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए, शेयर करते जाइए, वीडियो को शेयर जरूर करें। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये है टच स्क्रीन। टच स्क्रीन प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। टच स्क्रीन एक ऐसा डिवाइस इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले है जो इनपुट डिवाइस की तरह भी प्रयोग होता है। आप उसमें नंबर डायल करिए, स्क्रीन पर नंबर आ जाता है, आप उसमें कुछ लिखिए, स्क्रीन पर लिख जाता है। तो टच स्क्रीन एक ऐसा डिस्प्ले है जो इनपुट डिवाइस की तरह प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन क्या है? माउस किस तरह का इनपुट डिवाइस है? माउस जो है यह किस तरह का इनपुट डिवाइस है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? माउस किस तरह का इनपुट डिवाइस है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते जाइए। माउस किस तरह का इनपुट डिवाइस है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हाँ जी, वेरी गुड। हम्म, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो माउस जो है एक प्रकार का ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कंप्यूटर पर कंप्यूटर पर ब्लिंकिंग सिंबल को क्या कहा जाता है? कंप्यूटर पर ब्लिंकिंग सिंबल को आप किस नाम से जानते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा?
कंप्यूटर पर ब्लिंकिंग सिग्नल को आप किस नाम से जानते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कंप्यूटर पर ब्लिंकिंग सिग्नल को आप किस नाम से जानते हैं? तो हम उसे बोलते हैं क्या? कर्सर। क्या बोलते हैं? कर्सर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले स्क्रीन है जो इनपुट डिवाइस भी है? कौन सा एक इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले स्क्रीन है जो एक इनपुट डिवाइस भी है? राइट आंसर क्या हो जाए? अब भी बताया, मुश्किल से दो मिनट पहले ही बताया है, मुश्किल से दो मिनट पहले ही बताया। कौन सा है बतलाइए। राइट आंसर, सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हाँ जी, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो अभी हमने पढ़ा ये है टच स्क्रीन। क्या है? Touch screen, option number C प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, जॉयस्टिक किस तरह की डिवाइस है? जॉयस्टिक जो है, जॉयस्टिक ये किस तरह की डिवाइस है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? जॉयस्टिक किस तरह की डिवाइस है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलिए। जॉयस्टिक किस तरह की डिवाइस है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेरी वेल डन। जो जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जॉयस्टिक किस तरह की डिवाइस का उदाहरण है? तो जॉयस्टिक जो है एक प्रकार से यह इनपुट डिवाइस है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जॉयस्टिक इन, इनपुट डिवाइस का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस यंत्र में इलेक्ट्रॉनिक लिखने का क्षेत्र होता है? अब भी बताया था ये भी, इलेक्ट्रॉनिक रूप से लिखने का क्षेत्र इनमें से कौन से यंत्र में होता है? इलेक्ट्रॉनिक रूप से लिखने का क्षेत्र इनमें से कौन से यंत्र में होता है? राइट आंसर क्या है? इलेक्ट्रॉनिक लिखने का क्षेत्र इनमें से कौन से यंत्र में होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए?
चलिए बतलाइए। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक लिखने का क्षेत्र जो है ये ग्राफिक्स टैबलेट में होता है। Option number D right answer है। निम्नलिखित में से किस इनपुट डिवाइस में, आपसे यहां पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन से इनपुट डिवाइस में डिवाइस से मोशन डेटा को कंप्यूटर या दूसरे इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों में दर्ज किया जाता है? कौन सा वह इनपुट डिवाइस है बतलाइए। कौन सा वह इनपुट डिवाइस है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? कौन सा वह इनपुट डिवाइस है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वह इनपुट डिवाइस कौन सा है जो मोशन डेटा को, तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, इसे हम बोलेंगे track ball. Option number B प्रश्न का सही उत्तर है, यह है track ball. Very well done. अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। बेहतरीन प्रश्न, बेहतरीन क्वेश्चन, बेहतरीन आपसे बनेगा कि नहीं देखते हैं। आपसे पूछा गया है डेटा इनपुट करने के लिए सबसे अधिक किस हार्डवेयर का उपयोग किया जाता है? डेटा को इनपुट करने के लिए सबसे अधिक किस हार्डवेयर का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए बतलाइए। डेटा को इनपुट करने के लिए सबसे ज्यादा कौन से हार्डवेयर का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए, चलिए बतलाइए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा डेटा के लिए सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाता है कीबोर्ड। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, input device white board pen किसके लिए होता है? Input device white board pen किसके लिए होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? व्हाइट बोर्ड पेन किसके लिए होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करते जाइए, वीडियो लाइक जरूर करिएगा जिस जिसने नहीं किया है। राइट आंसर क्या है? एक भी क्वेश्चन ढंग से नहीं बन रहा है, बहुत शानदार तरीके से आप लोगों की तैयारी देखते हुए यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? क्वेश्चन आपसे पूछा गया input device white board pen जिसके के लिए प्रयोग होता है, तो ऑप्शन नंबर इंटरैक्टिव बोर्ड के लिए, ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। इंटरैक्टिव बोर्ड में व्हाइट बोर्ड पेन प्रयोग किया जाता है इनपुट डिवाइस के रूप में। नेक्स्ट है, स्कैनर क्या काम करता है? स्कैनर जो है यह क्या काम करता है? स्कैनर जो है यह क्या काम करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा?
स्कैनर क्या काम करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? स्कैनर क्या काम करता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? चलिए देख लेते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा स्कैनर जो है मूल रूप से आपके लिए ऑप्शन नंबर चित्र भी और टेक्स्ट भी सब स्कैन कर देता है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। दोनों चित्र भी और टेक्स्ट भी, कोई पिक्चर भी और लिखा हुआ भी, दोनों चीजें वो स्कैन कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग पेंसिल पेन द्वारा पूर्व निर्दिष्ट प्रकार के चिन्ह को पहचानने के लिए करते हैं? इनमें से कौन सा वह उपकरण है जो पेंसिल या पेन के द्वारा टिक किए गए चिन्हों को सही है या गलत है या उनके बारे में जानकारी एकत्रित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये कौन सा है? तो ये है OMR sheet. Right answer हो जाएगा option number A. Next question देख लेते हैं। MICR में आई का मतलब क्या है? MICR में आई का मतलब क्या है? MICR में आई का मतलब क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलिए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो MICR में आई मतलब इंक होता है, है ना? राइट आंसर हो जाएगा magnetic ink character recognition. I मतलब इंक, ऑप्शन नंबर सी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अभी बताया था फुल फॉर्म, अब भी भूल गए कसम से, गजब। राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाँ जी, जिस जिसके भी गलत हुए हैं सही कर लीजिए, जिस जिसके भी गलत हुए हैं सही कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। OMR में M का मतलब क्या है? OMR में M का मतलब क्या है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। OMR में M का मतलब क्या है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए बतलाइए। अरे हाउ, वीडियो शेयर करते चलो।
तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर OMR में M का मतलब होता है mark, optical mark recognition mark. Option number A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक लीवर है जो किसी कंप्यूटर या मॉनिटर के समरूप डिस्प्ले स्क्रीन पर आकृति की चाल को नियंत्रित करने के लिए कई दिशाओं में घुमाया जा सकता है? क्या उत्तर हो जाएगा? कौन एक प्रकार से लीवर है जो कंप्यूटर डिस्प्ले में अंदर जो स्क्रीन के अंदर आकृति को नियंत्रित करने के लिए घुमाया जा सकता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलो, लाइक करते चलो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना ना भूलना, सब्सक्राइब भी करते चलो। राइट आंसर क्या है? देखो भैया सारे क्वेश्चन आपको पढ़ना पड़ेंगे, हर प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, स्पोर्ट्स से, करंट से, कंप्यूटर से, जीके का पुराना सेक्शन, नया सेक्शन, आधुनिक, नवीनतम, सब। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ये है जॉयस्टिक। ये है जॉयस्टिक। जॉयस्टिक एक प्रकार का उपकरण है जिसको, है ना, समझ गए ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक प्रकार का स्कैनर नहीं है? निम्न में से कौन एक प्रकार का स्कैनर नहीं है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? राइट आंसर, इनमें से कौन एक प्रकार का स्कैनर नहीं है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा लेग हेल्ड। लेग हेल्ड ये स्कैनर का प्रकार नहीं है, बाकी sheet bed, hand held, flat bed ये सब स्कैनर के प्रकार हैं, लेग हेल्ड स्कैनर का प्रकार नहीं है, है ना। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, बोले गए शब्दों की पहचान करने, बोले गए शब्दों की पहचान करने और उन्हें पठनीय पाठ में बदल देने की क्षमता किस मशीन या प्रोग्राम में होती है? क्या उत्तर हो? जो आप बोल रहे हो वो लिख जाए, या जो आप बोल रहे हो उसको पढ़ने योग्य पाठ में बदलने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? राइट आंसर क्या है? वीडियो शेयर करते चलो।
राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर कर दी चलिए। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ये कौन सा होता है? तो ये होता है स्पीच का, स्पीच रिकॉग्निशन, जो आप बोलते हो वो लिख जाए पढ़ने योग्य कैरेक्टर में। Option number speech recognition. Next question देखते हैं। अगला प्रश्न, माउस की कौन सी श्रेणी, माउस की कौन सी श्रेणी माउस की गति का पता लगाने के लिए लेजर का उपयोग करती है? बतलाइए, लेजर वाले माउस को आप और दूसरे प्रकार से कौन से माउस के रूप में समझ सकते हैं? राइट आंसर क्या है? मजा तो अब आएगा, अब लास्ट के 20 क्वेश्चन सारे के सारे जो हैं वो फुल फॉर्म वाले हैं। अब पता चलेगा कौन कितने पानी में है। कंप्यूटर के फुल फॉर्म वाले क्वेश्चन। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? हाँ, कंप्यूटर के फुल फॉर्म के क्वेश्चन है लास्ट के 20 क्वेश्चन। अब पता चलेगा किसकी तैयारी कैसी है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो क्वेश्चन आपसे पूछा गया माउस की श्रेणी के लिए, तो ऑप्शन नंबर जिसमें लेजर रहती है वो ऑप्टिकल माउस होते हैं। कौन से माउस होते हैं? Optical mouse. Option number optical mouse बोलते हैं उनको। क्या बोलते हैं? Optical mouse. नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? Start full form. अब 20 क्वेश्चन आपके लिए फुल फॉर्म से मिलेंगे, कंप्यूटर के फुल फॉर्म। यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, यूआरएल का फुल फॉर्म है uniform resource locator. Option number A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, uniform resource locator right answer है। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोबोल का फुल फॉर्म क्या है? कोबोल, कोबोल का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? कोबोल का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा?
तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा कोबोल का फुल फॉर्म है common business oriented language. Option number D प्रश्न का सही उत्तर है कॉमन, हाँ, common business oriented language right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, दूरसंचार क्षेत्र में आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? टेलीविजन के सॉरी टेलीविजन बोल रहा हूं, दूरसंचार के क्षेत्र में आईएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन ऑन करिए, वीडियो लाइक करते जाइए। सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? हाँ जी, राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देख लेते हैं। तो दूरसंचार के क्षेत्र में आईएसपी का फुल फॉर्म जो है option number internet service provider, D प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। क्या है? Internet service provider right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचटीटीपी में पी का मतलब क्या होता है? एचटीटीपी में पी का मतलब क्या होता है? राइट आंसर क्या है? एचटीटीपी में पी का मतलब क्या होता है? राइट आंसर, वीडियो शेयर करते चलो। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा पी का मतलब होता है protocol, hyper text transfer protocol, P protocol. Next question है, निम्नलिखित में से A S I A sorry A S C I I का फुल फॉर्म क्या है? चलिए बतलाइए। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। आपसे पूछा गया है A S C I I का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा बतलाइए। सभी को मेरी आवाज साफ आ रही है? ऑडियो वीडियो क्लियर है एकदम? कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है ना? सब कुछ ओके है? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, इसका फुल फॉर्म है American standard code for information interchange, option number A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, फाइल फॉर्मेट के संदर्भ में पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर क्या है?
नहीं कोई बात नहीं संध्या, बन जाएंगे, टेंशन ना लो। हाँ तो यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यह है portable document format, option number PDF, portable document format, option number A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न, कंप्यूटर के क्षेत्र में लीफो का मतलब क्या होता है? कंप्यूटर के क्षेत्र में लीफो का मतलब क्या होता है? चलिए बतलाइए, लीफो का मतलब क्या होता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा यह है last in first out, option number A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, लास्ट इन फर्स्ट आउट। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या है? एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर, वीडियो शेयर करते चलिए। एसएमपीएस का फुल फॉर्म क्या है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते जाइए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन ऑन करते जाइए और राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए चलिए देख लेते हैं। तो option number switch mode power supply A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। स्विच मोड पावर सप्लाई प्रश्न ए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एमपीईजी का फुल फॉर्म क्या होगा? एमपीईजी का फुल फॉर्म क्या होगा बतलाइए। राइट आंसर क्या है? हम्म, एमपीईजी का फुल फॉर्म क्या होगा चलिए बतलाइए। राइट आंसर जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए option number C, moving picture expert group. Right answer हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न, कंप्यूटर के क्षेत्र में फोटोन का मतलब क्या है बतलाइए।
कंप्यूटर के क्षेत्र में फोरटोन का मतलब क्या होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? चैंपियंस वीडियो शेयर करते चलो, लाइक करते चलो। आप लोगों में से कितने लोग हैं जिन्होंने लाइक ही नहीं किया है? वीडियो लाइक करते चलिए, शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कंप्यूटर के क्षेत्र में फोटोन का मतलब क्या होता है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, इसका मतलब होता है formula transition, option number A formula translation, right answer हो जाएगा A formula translation. Next question देख लेते हैं। अगला प्रश्न है ओसीआर का फुल फॉर्म क्या है बतलाइए। ओसीआर का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलो। ओसीआर का फुल फॉर्म क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा optical character recognition, option number D प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ओसीआर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से ईवीएम का फुल फॉर्म क्या है? ईवीएम का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। ईवीएम का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ईवीएम जो है electronic voting machine. Next question देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा A B C D I C का फुल फॉर्म है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए बतलाइए। A B C D I C का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? A B E B C D I C का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा option number A, extended binary code decimal interchange code, option number A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कंप्यूटर और इंटरनेट के क्षेत्र में डब्ल्यू थ्री सी का मतलब क्या होता है? डब्ल्यू थ्री सी, डब्ल्यू थ्री का मतलब क्या होता है? W W W C. W W W C का मतलब क्या होता है ये आपसे पूछा गया। डब्ल्यू सी, डब्ल्यू थ्री मतलब एक डब्ल्यू, दो डब्ल्यू, तीन डब्ल्यू और फिर सी, इसका मतलब क्या है? राइट आंसर तो ये है world wide web consortium, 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 option number A प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा consortium, W world wide web consortium right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर शब्दावली में सीएलआई का मतलब क्या होता है बतलाइए। सीएलआई, का मतलब क्या होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? वीडियो शेयर करते चलो, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करो। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर राइट आंसर है ये है commanded command line interface, option number B right answer हो जाएगा, कमांड लाइन इंटरफेस। नेक्स्ट है जीयूआई का मतलब कंप्यूटर में क्या है? कंप्यूटर में जीयूआई का मतलब क्या होता है बतलाइए। सही उत्तर क्या हो जाएगा? जीयूआई का मतलब हम्म जीयूआई का मतलब क्या है, चलिए बतलाइए। तो ये है आपका graphical user interface, option number D प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है कंप्यूटर शब्दावली में आईडीएन का फुल फॉर्म क्या होता है? आईडीएन, आईडीएन का फुल फॉर्म क्या होता है? राइट आंसर क्या है? वीडियो शेयर करते चलो, चैनल पर जो भी नए हैं सब्सक्राइब जरूर करते जाना। आईडीएन का फुल फॉर्म क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए internationalisation domain name, option number C प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, अगला क्या पूछा गया है? यूजर्स को एंटरप्राइज डेटा को बदलने की अनुमति देने वाला कंप्यूटर आधारित प्रणाली ई डबल एस का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? यूजर्स को एंटरप्राइजेस डाटा को बदलने की अनुमति देने वाला कंप्यूटर आधारित प्रणाली ई डबल एस का फुल फॉर्म क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा executive support system, option number A प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट, कंप्यूटर शब्दावली में एएलयू का मतलब क्या है? तो ये तो आपको पता ही होगा, arithmetic logic unit. And last question, FTP का फुल फॉर्म क्या है? तो एफटीपी जो है file transfer protocol, option number D right answer हो जाएगा।